जय स्वामीनारायण दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि रूट ट्रेनिंग कैसे की जाए, तो मैंने कुछ स्टेप बाय स्टेप आपको बताया था। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि हमने जो प्लांट था उसको बीचों बीच में से काट दिया था और काट के एंटी फंगल लगा के अपन ने रख दिया था उसको शेड में। तो आज ये दोस्तों ये प्लांट जो था ये अपन ने कट किया था। तो ये देखिए इसका जो नीचे का पार्ट है, ये जहाँ एंटी फंगल लगा के रखा था, ये ड्राई आउट हो गया है एकदम अच्छे से। और आज हम इसको देखेंगे कि इसकी अपने को पॉटिंग कैसे करनी है। पॉटिंग करने के लिए जो प्रोसीजर है उसमें अपने को क्या क्या चाहिए, जैसे अपना प्लांट हो गया, पॉट हो गया, और इसके नीचे लगाने के लिए अपने को चाहिए होता है <clears throat> या तो ऐसे राउंड पत्थर हो आपके पास में, ये देख लीजिए इस तरीके के फ्लैट फ्लैट अगर पत्थर है तो ये चल जाएगा, या ऐसे डब्बे के ढक्कन आप ले सकते हैं, जैसे ये डब्बे का ढक्कन है ये भी चल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अपन अब स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि इसकी अपने को पॉटिंग कैसे करनी होती है, क्योंकि ये बहुत अहम चीज़ होती है, क्योंकि अपन ने इसको बीचों बीच काटा है और इतना इतना पोर्शन अपन ने कट किया है, तो यहाँ से पॉसिबिलिटी होती है कि इन्फेक्शन होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो हम आज देखेंगे कि इसको स्टेप बाय स्टेप इसकी पॉटिंग अपने को किस तरीके से करनी होती है। तो वीडियो अपन चालू करते हैं दोस्तों। अब अपन देखते हैं कि अपने को क्या करना है इसको पॉटिंग करने के लिए। सबसे पहले तो अपने को ऐसा पॉट चाहिए जिसमें नीचे अच्छे से होल हो, क्योंकि एक्सेस वाटर निकलने के लिए होल बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर मिट्टी का आपके पास पॉट है तो वो ज़्यादा बेस्ट रहता है, मगर आपके पास अगर प्लास्टिक के हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, इस होल के ऊपर जो टूटे हुए गमले के या ईंट के टुकड़े जो हैं उनसे इसको कवर देना, कवर कर देना है, जिससे इसका जो मीडिया जो है पानी डालने से बाहर ना निकल जाए। फिर इसके बाद में अपने को क्या करना है कि जो पॉटिंग मीडिया है वो अपने को ऐड करना है। अब अपने को बहुत ध्यान रखना है कि इसमें पॉटिंग मीडिया अपने को कितना भरना है, क्योंकि आप अगर बहुत ज़्यादा भर देंगे तो ये बाहर रह जाएगा प्लांट, और बहुत ज़्यादा गहरा कर देंगे तो भी इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है। तो इसको लगभग आधे के करीब अपन भर लेंगे, अपना जो पॉट जो भी आपके पास साइज़ का हो उसको आधे के करीब भर लें। आधे के करीब भरने के बाद में जैसे ये लगभग आधे के करीब भर गया है। अब भरने के बाद में इसको अच्छी तरह दबा लेंगे हल्के हाथों से, बहुत ज़्यादा भी नहीं दबाना है। और दबाने के बाद में अपने को क्या करना है, आपके पास जो भी हो, ढक्कन हो, पत्थर हो, उसको इस तरीके से प्लेस अपने को इसमें कर देना है।
ठीक है दोस्तों, और प्लेस करने के बाद अपने को क्या करना है, इस पर थोड़ा सा एंटी फंगल अपन डाल सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है नीचे इसमें पानी इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि प्लास्टिक है ना ये, तो इस पर पानी इकट्ठा होके और यहाँ से इसमें पॉसिबिलिटी होती है कि फंगस आ जाए प्लांट में। तो इस पर थोड़ा सा फैला लेंगे इसको, ढक्कन हो पत्थर हो आपके पास, अगर ढक्कन और पत्थर दोनों नहीं है तो आप थर्माकोल का पीस राउंड कट कर सकते हैं और उसको भी लगा सकते हैं इसके अंदर। फिर अपने को क्या करना है, प्लांट को इस तरीके से प्लेस करना है, प्लांट्स को बिल्कुल सेंटर में और सीधा प्लेस करना है इसके ऊपर। और सीधा प्लेस करने के बाद में अपने को क्या करना है, इसमें चारों तरफ अपन चाहें तो हल्का कोई आपके पास जैसे ऑर्गेनिक कोई भी मैन्योर हो, जैसे वर्मी कंपोस्ट है या मिंगनी की खाद है, थोड़ी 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 इसके चारों तरफ अपन डाल सकते हैं, जिससे इसका क्या रूट्स का डेवलपमेंट थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा बाद में। और ध्यान रखने वाली बात क्या है कि ये रूट्स नीचे की तरफ अपने को रखनी है, कोशिश करें इसको दबाएं नीचे की तरफ, थोड़ा दबाकर हल्के हाथों से टूटे नहीं रूट्स, और दबाकर इस पर थोड़ा थोड़ा सा ये अपन मैन्योर डाल दें, जिससे रूट्स का डेवलपमेंट फास्ट होगा, रूट्स को डायरेक्ट यहीं से न्यूट्रिशन मिल जाएगा। अपन ने आपने देखा होगा कि दो रूट्स रखी हैं उस लेवल के ऊपर, बाकी अपन ने एक्स्ट्रा रूट्स कट कर दिए हैं। उन दो रूट्स से क्या फ़ायदा होता है कि इसको डायरेक्ट न्यूट्रिशन मिलना चालू हो जाता है। ऐसा नहीं कि इसमें रूट्स आएंगी और उसके बाद में प्लांट जो है ग्रो करना शुरू करेगा। जो दो रूट्स रखी हैं उसी से इसको न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करता रहता है। इसके बाद में अपने को क्या करना है, बची हुई जगह पे भी मीडिया इसमें अपने को डाल देना है। और मीडिया डालकर चारों तरफ से अच्छी तरह इसको दबा देना है। और दबाकर इसके अंदर अपने को लगभग एक इंच के करीब अपने को स्पेस इसमें रख लेना है, ज़्यादा नहीं रखना ऊपर, जिससे पानी डालने से इसमें। तो इस तरीके से दोस्तों इसकी पॉटिंग कंप्लीट हो गई। अब अपने को जो इसमें वाटरिंग करनी है फर्स्ट टाइम, उसमें भी अपने को क्या ध्यान देना है कि एंटी फंगल मिलाकर ही अपने को इसके अंदर वाटरिंग करनी है। जैसे अपन ने मिला लिया एंटी फंगल, और एंटी फंगल मिलाकर अच्छी तरह और वाटरिंग अपने को कर देनी है। तो पहली बार तो अपने को अच्छी तरह वाटरिंग करनी है, फिर बाद में अपने को ये ध्यान देना है कि इसकी जो सिर्फ मिट्टी जो है ना वो मॉइस्ट रहे। बहुत ज़्यादा अपने को इसमें पानी बाद में नहीं देना है। बहुत ज़्यादा पानी देने से क्या होगा कि वाटर के कांटेक्ट में आके जब तक इसमें अपने को लगता है कि रूट्स नहीं आई हैं तब तक अपने को इसमें बहुत ज़्यादा बाद में पानी नहीं देना है। बहुत ज़्यादा पानी देने से क्या होगा कि इसके रूट्स के अंदर, रूट्स तो क्या है, इसके जो, जो अपन कट पार्ट है उसके अंदर इन्फेक्शन होके और अपना ये फेल हो सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एक चीज़ें अपने को ध्यान रखने वाली होती हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपके मन में कोई सवाल हो, कोई चीज़ आप पूछना चाहते हैं इस प्रोसीजर के बारे में तो आप पूछ सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।